अयोध्या में ram mandir को लेकर कांग्रेस का स्टैंड बदला है, ये आप मानते हैं?
बिल्कुल नहीं बदला, भाजपा का बदल गया। हम तो शुरू से कहते थे विवाद का स्थल है, भगवान राम को विवाद के स्थल में क्यों डालते हो? मेरे स्वरूप, स्वरूपानंद, स्वरूपानंद जी महाराज, मेरे शंकराचार्य जी मेरे गुरु हैं, वो तो कहते हैं digvijay जहाँ रामलला विराजे थे, रोज मंदिर हो रही, पूजा हो रही थी, रोज सेवा हो रही थी, वो इन्होंने गिरा दिया। वहाँ नमाज पढ़ता कौन था? तो मंदिर गिराया कि मस्जिद गिराई? एक दूसरा है, इन्होंने कहा था रामलला मंदिर बनाएँगे। अब रामलला टेंट में है तब से लेकर आज तक मंदिर नहीं बना। कहा था हमारी सरकार बनवा दो उत्तर प्रदेश में, ram mandir बन जाएगा, बन गई। फिर कहा क्या वो केंद्र में बनवा दो, वहां भी बन गई। उनका नहीं नहीं नहीं, अब बहुमत की सरकार दे दो, वहां भी बन गई। अब कहते नहीं अदालत का फैसला मानेंगे।
तो अगर
और आदित्यनाथ जी क्या कहते हैं, उनसे पूछा गया कि भगवान ram mandir कब बनेगा, उन्होंने कहा राम जी की मर्जी हो जाएगी तो बन जाएगा। तो अब बताइए, तो उनका मत उनका बदला कि हमारा बदला?
तो अगर वो अध्यादेश नहीं, कई कई अब तो ऐसा होता है कि कांग्रेस के प्रवक्ता पहले आते थे, इस मुद्दे पर बोलते थे कि देखिए न्यायालय में है, अब वो कहते हैं कि हाँ मंदिर तो वहीं बनेगा।
नहीं, किस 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 कि, नहीं, नहीं, किस प्रवक्ता ने कहा मैं नहीं जानता।
अब तो प्रवक्ता आकर ऑन रिकॉर्ड कहकर जाते हैं।
इतना कांग्रेस पार्टी कहती आई है, शुरू से कहती आई है, विवादास्पद स्थल है, विवादास्पद स्थल पर मंदिर बनाने के लिए अदालत का निर्णय फाइनल होना चाहिए। आज हम भी विचार, हमारा मत है कि अदालत का फैसला ही माना जाना चाहिए।
चलिए उस विवाद से अलग हटकर हम आपके बयानों पर आते हैं जो विवाद खड़े कर ही देते हैं। अब मोदी जी को लेकर एक ट्वीट आपने कर दिया था जिसमें नहीं, वो शब्द ही नहीं बोल सकता, हमें ब्लर करके दिखाना पड़ा था।
मेरा, मेरा नहीं था वो, मेरा नहीं था। आईआईटी का एलमनाई का एक एसोसिएशन है यूएस में, और उस एलमनाई के ने एक, उनके एक व्यक्ति मेरे मित्र हैं, उन्होंने भेजा था, तो उसमें उनके ऊपर नहीं था, वो बयान उनके ऊपर नहीं था, ये था कि किस प्रकार उनके बयानों से पूरे देश के लोगों को बेवकूफ़ बनाया हुआ है, वो उनका लक्ष्य ये था। क्योंकि ये बात है, कहावत जो है ना, some people can be fooled sometimes, some people all time, but not all people all the time. हालत यही है, और इसीलिए जुमला जो एक फिलॉसफी बन गई है आजकल, जुमला साइंस भी है, जुमला इकोनॉमिक्स भी है, जुमला एजुकेशन भी है, क्योंकि हर चीज़ जुमला है। इस देश में ये गुप्त रहना चाहिए कि प्रधानमंत्री जी कहाँ तक पढ़े हैं, किसी को पता नहीं लगना चाहिए। ये भी गुप्त रहना चाहिए कि वे शादीशुदा हैं कि नहीं है। बात यही है कि पारदर्शिता कांग्रेस का आदर्श है, कांग्रेस पार्टी का मंतव्य है और इसीलिए हम पारदर्शी व्यवस्था लागू करना चाहते
दिग्विजय जी, जिस पार्टी का जो व्यक्ति वरिष्ठतम होता है उससे जुड़ी बहुत सारी चीजें होती हैं जो गुप्त ही रह जाती हैं।
हैं।
आप
शिक्षा डिग्री भी कहाँ तक पढ़े हैं वो भी गुप्त रहना चाहिए, है?
कहाँ पढ़े, क्या पढ़े हैं,
और क्या पढ़े वो एंटायर पॉलिटिकल साइंस, कोई सब्जेक्ट बता दीजिए, एंटायर पॉलिटिकल साइंस सब्जेक्ट कौन से कहाँ पढ़ाया जाता है?
हाँ नहीं, राहुल गांधी को लेकर भी ऐसे सवाल कई बार उठते हैं जिनके जवाब नहीं मिल पाते हैं।
जी जी जी, क्या कहा आपने?
मैंने कहा राहुल गांधी को लेकर भी कुछ सवाल उठ जाते हैं जिसके जवाब नहीं मिल पाते हैं।
नहीं नहीं, पूरा देखिए ऐसा है, वो कहाँ तक पढ़े हैं, कितना पढ़े हैं, ये ओपन है, डिग्री उनके पास है, बताया गया है। कई बार सुब्रमण्यम स्वामी जी ने पूछ लिया, प्रमाण दे दिया, यूनिवर्सिटी ने कह दिया, लेकिन आज तक मोदी जी किस डिग्री, किस यूनिवर्सिटी में पढ़े, किस कहाँ से डिग्री मिली, वो सीक्रेट है।
अच्छा, क्या करेंगे जानकर?
हाँ, हमें रुचि भी नहीं है। बात यह है, और संविधान में ये कहाँ लिखा है कि अनपढ़ आदमी प्रधानमंत्री नहीं बन सकता?
नहीं,
बन सकता?
लेकिन इन सब चीजों के कारण क्या आपको लगता है कि एक देश के प्रधानमंत्री को लेकर अपशब्द जो कहे जाते हैं वो सही है? राजनीति?
बिल्कुल नहीं कहना चाहिए, मैं सख्त खिलाफ हूं।